हाय, मैं हूं विकास और आज की वीडियो में हम कुछ क्वेश्चन डिस्कशन करेंगे। इस वीडियो से पहले हमारे कुछ दो टॉपिक्स रहते हैं जो कि है हमारा hidden capital and adjustment in capital. उन दो टॉपिक को अभी हम नहीं करेंगे, ना ही इस क्वेश्चन जो करेंगे उससे कोई रिलेशन रहेगा। हम इस वीडियो के बाद एक नेक्स्ट वीडियो रहेगी जिसके अंदर हमारे पास हिडन कैपिटल के बारे में डिस्कशन किया जाएगा। उसके बाद हम एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल के बारे में डिस्कशन करेंगे। तो चलिए हम शुरू करते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन कहता है पास जनरल एंट्री। क्वेश्चन को हमेशा के की तरह हम क्या करते हैं, पढ़ लेते हैं अच्छे से। Pass journal entry for the record of following transaction, admission of new partner. ये कुछ ट्रांजैक्शन दी गई हैं, वैसे तो आप बड़ी आसानी से कर सकते हो, बट इनको अगर हम समझ के करें तो थोड़ा ज़्यादा आसान हो जाएगा। देखिए हमारे पास कहता है कि रिवैल्यूएशन, जो हमारे पास admission of partner हो रहा है तो इसमें कुछ एसेट्स हैं जो रिवैल्यूएट हुई हैं, उनकी हमने जनरल एंट्री करनी है। उस जनरल एंट्री से पहले मैं थोड़ा सा आपको याद दिला दूं, हमारे पास एक revaluation account होता है। revaluation account हम मेंटेन करते हैं। revaluation account जो होता है वो एक नॉमिनल नेचर का अकाउंट होता है, नॉमिनल नेचर का अकाउंट होता है। इस अकाउंट में यानी debit all expenses and losses, credit all income and gain. तो इस तरह से जब भी हमारे पास कोई भी एसेट, एसेट की वैल्यू डिक्रीज होती है तो वो हमारे पास लॉसेस है, और लायबिलिटी की वैल्यू इंक्रीज होती है तो वो भी हमारे लॉसेस है। इसी तरह अगर कोई एसेट की वैल्यू इंक्रीज होती है तो वो हमारे लिए क्या है, इनकम है, गेन है, या फिर लायबिलिटी की वैल्यू कम होती है तो ये हमारे लिए गेन है। ठीक है, कोई भी एसेट, अगर एसेट इंक्रीज हो, नॉर्मली जब भी एसेट इंक्रीज होती है, एसेट अगर इंक्रीज होती है तो हम उसे डेबिट करते हैं। जैसे मान लीजिए फर्नीचर, अगर हम फर्नीचर परचेज करें, अगर फर्नीचर परचेज करें, परचेज करने से फर्नीचर की वैल्यू बिजनेस में बढ़ जाएगी, तो फर्नीचर को हम क्या करते हैं, फर्नीचर को डेबिट कर देते हैं। फर्नीचर को हम क्या कर देंगे, फर्नीचर अकाउंट डेबिट कर देंगे। और क्रेडिट किसे करेंगे, अगर हम कैश में परचेज कर रहे हैं तो कैश क्रेडिट करेंगे, अगर बैंक से परचेज कर रहे हैं तो बैंक को क्रेडिट करेंगे। बट इन दोनों की बजाय अगर हम इस एसेट को रिवैल्यूएट करें और रिवैल्यूएशन की वजह से एसेट की वैल्यू बढ़ जाए तो हम यहाँ क्रेडिट किसको करेंगे, रिवैल्यूएशन को करेंगे। रिवैल्यूएशन का मतलब होता है किसी एसेट की रीवैल्यू करना।
रीवैल्यू करने का मतलब दोबारा से मूल्यांकन करना, दोबारा से कीमत लगाना, इसे हम कहते हैं रीवैल्यूएशन। तो देखिए, अब अगर हमारी कोई एसेट बढ़ रही है तो हम एसेट को डेबिट करेंगे और रिवैल्यूएशन को क्रेडिट करेंगे। दूसरी तरफ अगर एसेट कम हो रही है तो रिवैल्यूएशन को डेबिट करेंगे और रिवैल्यूएशन को डेबिट करेंगे और एसेट को क्रेडिट करेंगे। अगर लायबिलिटी इंक्रीज हो रही है तो हम उसे क्रेडिट करेंगे, ठीक है, और रिवैल्यूएशन को डेबिट कर देंगे। और दूसरी तरफ लायबिलिटी डिक्रीज हो रही है तो इसे हम डेबिट करेंगे और रिवैल्यूएशन को क्या करेंगे, क्रेडिट करेंगे इस केस में। और इस केस में एसेट को हम डेबिट करेंगे, रिवैल्यूएशन को क्रेडिट करेंगे, ठीक है। अब क्वेश्चन देखते हैं, पढ़ते हैं। सबसे पहले कहा गया कि जनरल एंट्री अलग अलग केसेस में कैसे करोगे। कहता है land and building is undervaluated. Undervaluated का मतलब क्या होता है, ये देखो, ये खास खास वर्ड हैं जो इस क्वेश्चन को थोड़ा अलग बना देते हैं। Undervaluated, इसको समझ लेते हैं। मैं इसको रब कर लेता हूं। Undervaluated, Undervaluated का मतलब है किसी एसेट की वैल्यू को बुक, बुक्स में यानी अकाउंट्स में, अकाउंट्स में कम वैल्यू में दिखाना, जब उसकी, उसकी ओरिजिनल जो वैल्यू है वो ज़्यादा है। मान लीजिए किसी एसेट की वैल्यू, ओरिजिनल वैल्यू एक लाख है और हमने उसको जो बुक वैल्यू दिखा रखी है वो मान लीजिए साठ हजार दिखा रखी है, तो ये एसेट, ये एसेट हमारी अंडर वैल्यूएटेड कहलाएगी बाय फोर्टी थाउजेंड। डिफरेंस कितना है, फोर्टी थाउजेंड। तो ये एसेट जो है अंडर वैल्यूएटेड कहलाएगी कि एसेट को हमने चालीस हजार से कम दिखाया है। यहां पर बाय मैं बोर्ड कर रहा हूं तो बाय चालीस हजार कह रहा है, अगर टू वर्ड करता है तो थोड़ी सी सेंस अलग हो जाती है। तो क्योंकि क्वेश्चन में सिर्फ बाय वर्ड यूज कर रहा है तो मैं बाय के ही बारे में बता रहा हूं कि बी दो लाख से वैल्यू हमने कम दिखा रखी है, एक्चुअल वैल्यू दो लाख से ज्यादा है। तो हम एसेट जो ज्यादा है हमारी, तो हम उसे फर्स्ट केस में क्या करें, लैंड एंड बिल्डिंग को, लैंड एंड बिल्डिंग अकाउंट को डेबिट कर देंगे टू, क्योंकि रिवैल्यूएशन से हुआ है तो रिवैल्यूएशन को आप क्रेडिट कर देंगे। कितने से, दो लाख रुपए से। I hope आपको ये समझ आया होगा। लिख देते हैं being land and building revaluated, ठीक है। तो ये हमारी फर्स्ट होता है। अब सेकंड की तरफ जाते हैं, सेकंड को भी पढ़ लेते हैं। अब जिस तरह से यहाँ पर अंडर वैल्यूएटेड बोला गया, यहाँ पर ओवर वैल्यूएटेड बोला गया है। आप देख रहे हैं यहाँ पर हमारे पास ओवर वैल्यूएटेड गया है। Stock is over valuated by twenty percent. Stock की जो वैल्यू है ट्वेंटी परसेंट ज्यादा है, जो एक्चुअल वैल्यू है वो कम है।
तो यानी हमने स्टॉक को 20% ज़्यादा करके दिखा रखा है। तो इसको समझते हैं, देखिए इसको भी यहाँ पर हम एक बार समझ लेते हैं। देखो स्टॉक की जो वैल्यू है, स्टॉक वैल्यू हमें दे रखी है क्वेश्चन में 60,000। अगर ओरिजिनल वैल्यू 100 है तो इंक्रीज्ड वैल्यू 20% कितना हो जाएगा, 20 हो जाएगा। तो बुक वैल्यू अगर हम बात करें, बुक वैल्यू 120 हो जाती है। एक्चुअल वैल्यू कितनी है, ओरिजिनल वैल्यू 100 होनी चाहिए थी। तो अगर हमें 100 यानी ओरिजिनल वैल्यू निकालनी है तो हम क्या करें, बुक वैल्यू को 120 से डिवाइड करते हैं और 100 से मल्टीप्लाई कर देते हैं। ये कितनी आ जाएगी, 50,000 आ जाती है। ये हमारी क्या है, ओरिजिनल वैल्यू है। और बुक वैल्यू कितनी है, बुक वैल्यू 60,000 है। तो हमने एक्चुअल में जो 10,000 ज़्यादा वैल्यू करके दिखा रखी है, ये जो ज़्यादा वैल्यू करके दिखा रखी है, एक्चुअल वैल्यू कम है, तो हमारी एसेट कम हो गई है। तो आप क्या करेंगे, इसे एसेट को कम कर देंगे, यानी हमारे स्टॉक की वैल्यू को कम कर देंगे। स्टॉक अगर कम होगा, एसेट है, एसेट के डिक्रीज होने पर हम क्या करते हैं, क्रेडिट करते हैं। स्टॉक अकाउंट क्रेडिट होगा। रिवैल्यूएशन की वजह से हो रहा है तो रिवैल्यूएशन को आप क्या कर देंगे, डेबिट कर देंगे। कितने से, 10,000 से। I hope ये भी आपको समझ आया होगा। तो कर देते हैं बीइंग स्टॉक is reduced, ठीक है, स्टॉक की वैल्यू रिड्यूस हो गई है। अब नेक्स्ट चलते हैं third, a provision is to be made for compensation for 20,000 to an ex employee. ठीक है जी, यानी एक्स एम्प्लॉई, एक्स एम्प्लॉई मतलब कोई पुराना एम्प्लॉई है, हमारे पास काम करता था, उसको हमने कंपनसेशन पे करना है, उसके लिए एक प्रोविजन बनाना है। अगर हम उसके लिए प्रोविजन बनाएंगे तो इससे हमारे खर्चे बढ़ रहे हैं, प्रोविजन हमारी लायबिलिटी होती है। अगर हम प्रोविजन की बात करें, यहाँ पर जो ये हमारी प्रोविजन है, प्रोविजन बनाई गई है कंपनसेशन के लिए, प्रोविजन हमारी लायबिलिटी होती है। लायबिलिटी के बढ़ने पर हम क्रेडिट करते हैं, ठीक है। अगर लायबिलिटी के बढ़ने पर क्रेडिट करते हैं तो क्रेडिट कर देंगे। किस वजह से कर रहे हैं, इसको रिवैल्यूएशन के लिए लिया जाएगा, तो हम रिवैल्यूएशन को हम क्या कर देंगे, डेबिट कर देंगे। revaluation account को हम डेबिट कर देंगे और क्रेडिट कर देंगे हम प्रोविजन for doubtful debts account. कितने से कर देंगे? ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ से। ठीक है, हमने being provision made against compensation to employee, employee को हमने कंपनसेशन पे कर दिया। नेक्स्ट बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्या है देखो, नेक्स्ट में हमें कहता है sundry debtors appeared in the book at 150। हमारे सन्ड्री डेटर्स, डेटर्स किस तरफ दिखाई देते हैं? हमें बैलेंस शीट की एसेट साइड में डेटर्स दिखाई देते हैं, ये हमारी एसेट है। अपीयर कितने हो रहे हैं? एक लाख पचास हज़ार अपीयर हो रहे हैं। और एक्चुअल में कितने हैं? एक्चुअल हैं एक लाख तीस हज़ार, यानी एक लाख तीस हज़ार बोलते हैं हम दे देंगे पैसा, और हमने एक लाख पचास हज़ार दिखा रखे, तो ये तो रहे नहीं। बीस हज़ार जो डेटर्स हैं वो कहते हैं बैड हो गए एक तरह से। तो हमारे पास हम क्या कर रहे हैं, बीस हज़ार के जो डेटर्स हैं उनको डाउटफुल डेट्स की कैटेगरी में रह सकते हो। Sundry debtor appeared in the book one lakh fifty thousand, they are estimated to proceed no more than one lakh thirty thousand. एक लाख तीस हज़ार जो डेटर्स है वो देंगे नहीं, तो बीस हज़ार ही डेटर्स ऐसे हैं जो हमारे लॉस हो गए हैं, इनको आप क्या कर दोगे, लॉस की कैटेगरी में, डाउटफुल डेट की कैटेगरी में रख दोगे, प्रोविजन बना दोगे, क्योंकि अभी तक उन्होंने पक्का नहीं किया है, इस वजह से प्रोविजन बनाई गई है। ठीक है, तो हम यहाँ पर फोर्थ एंट्री हमारी कर देते हैं। फोर्थ एंट्री में क्या रहेगा, हम करते हैं revaluation account debit टू, हम प्रोविजन बना रहे हैं फॉर डाउटफुल डेट्स, जो कि हमने ट्वेंटी थाउजेंड प्रोविजन बना दी है। तो बीइंग डेटर्स बिकम, बिकम नहीं हुआ अभी, doubtful, provision is made, being provision is made for doubtful debts. ठीक है, डाउटफुल डेट्स के लिए हमने प्रोविजन बना लिया। अब फिफ्थ देखिए, फिफ्थ में क्या कहता है, creditor include an amount of ten thousand receive as a commission. इसको भी समझते हैं। अब देखिए अब है क्या, मैं इसको पहले रब कर लेता हूँ। हमारे पास ये बैलेंस शीट है, बैलेंस शीट में ये हमारे पास एसेट साइड है, ये बैलेंस शीट है और ये लायबिलिटी साइड है। यहाँ पर क्रेडिटर दिए गए हैं। क्रेडिटर जितने भी हैं, जितने भी वैल्यू क्रेडिटर की है उसमें से क्वेश्चन में कहता है क्रेडिटर अमाउंट जो है टेन थाउजेंड, टेन थाउजेंड इसके अंदर शामिल है, जो भी अमाउंट है इसके अंदर दस हज़ार वो शामिल है जो कमीशन के थे।
अब याद कीजिए कमीशन क्या होता है, कमीशन आपकी इंक, आपके लिए क्या होता है, इनकम होती है, ठीक है। और ये कहाँ पर शो होता है, ये प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में शो होता है। यहाँ पर कमीशन शो होगा और कमीशन जो होता है वो अक्रूअल बेसिस पे होता है, ये, ये भी याद होगा। अक्रूअल बेसिस का मतलब क्या होता है, अगर रिसीव्ड है और नॉट रिसीव्ड है, दोनों ही सिचुएशन में हम उसे इनकम यहाँ पर ऐड कर देंगे, ठीक है। हम उसे ऐड कर देंगे कि ये हमारा इंटरेस्ट जो था कमा लिया है तो हमने उसे कमीशन जो था वो कमा लिया है और प्राप्त नहीं हुआ तो हम उसे ऐड कर देंगे। यहाँ पर क्रेडिटर में इसको शामिल नहीं होना चाहिए था। अगर क्रेडिटर में शामिल नहीं होना चाहिए था तो हम इस क्रेडिटर में से जितनी भी वैल्यू है इसमें से हम टेन थाउजेंड को लेस कर देंगे। लेस करने की वजह से क्रेडिटर हमारे क्या हो जाएंगे, डिक्रीज हो जाएंगे। क्रेडिटर डिक्रीज हो रहे हैं तो लायबिलिटी है, डिक्रीज होने पर हम क्या कर देंगे, डेबिट कर देंगे। तो इसे हम क्या कर दें, डेबिट कर देंगे। फिफ्थ केस में, फिफ्थ केस में कर देते हैं creditor account debit to revaluation, कितने से, दस हजार रुपये से। लिख देते हैं बीइंग क्रेडिटर डिक्रीज्ड, ठीक है, क्रेडिटर डिक्रीज हो चुके हैं। अब सिक्स्थ आइटम देखते हैं। सिक्स्थ आइटम में क्या कहता है, ये हम कर चुके हैं। सिक्स्थ आइटम देखिए, सिक्स्थ आइटम कहता है a bill of exchange forty thousand which was previously discounted with in banker, bankers को हमने ये डिस्काउंट करवा दिया है, ठीक है, was dishonoured on thirty first March two thousand eighteen but no entry was has been passed for it. अभी आपने प्लस वन क्लास में बिल ऑफ एक्सचेंज अच्छे से पढ़ा होगा। हमारे पास होता क्या है, जब भी हम एक बिल ऑफ एक्सचेंज, अगर हमारे लिए यहाँ पर क्वेश्चन में कहता है बिल ऑफ एक्सचेंज जो था ट्वेंटी थाउजेंड का था, फोर्टी थाउजेंड का था, हमारे पास आया और हमने उसको डिस्काउंट कर लिया। इसको समझ लेते हैं। मान लीजिए ये हम, हम हैं, ठीक है, और ये एक पर्सन है, ये हम खुश ये हम खुश हैं और वो उदास है क्योंकि उसे पैसे देने पड़ रहे हैं। ये पर्सन जो है हम उसके ऊपर एक बिल राइट करते हैं, ये हमारे लिए बिल रिसीवेबल था और इसके लिए ये ही बिल पेबल था, ठीक है। हम इसे राइट करते हैं और इसके पास एक्सेप्टेंस के लिए भेज देते हैं। जैसे ये एक्सेप्ट करता है ये इसके लिए बिल्स पेबल बन जाएगा और इसके लिए बिल रिसीवेबल बन जाएगा, ठीक है, अप्रूव्ड हो गया ये। अब ये अप्रूव्ड बिल लेकर कहाँ जाएगा, बैंक में जाएगा। अब बैंक से ये डिस्काउंट करवा लेगा।
बैंक से डिस्काउंट करवाने का मतलब ये है, मान लीजिए दस हज़ार का बिल था, इसमें चालीस लिया गया तो चालीस हज़ार का ये बिल था। चालीस हज़ार में से बैंक क्या करता है, कुछ डिस्काउंट कट कर लेता है। ये डिस्काउंट का मतलब क्या होता है, देखिए ये बिल जो है, इसने पर्सन ने बिल दिया था कि मैं ये पैसा आज की डेट, मान लीजिए एक अप्रैल 2020 की बात है, और ये तीन महीने के लिए, अप्रैल से मई, मई से जून, जून से जुलाई, एक अगस्त मान लेते हैं, एक अगस्त 2020 तक का ये बिल था। अगर बैंक आज के दिन आपको चालीस हज़ार के बिल के बदले में कुछ पैसे देता है तो ये जो एक्स्ट्रा ये चार महीने तीन महीने हैं एडवांस में, उसका क्या करेगा, इंटरेस्ट कट कर लेता है, यानी इसमें से कुछ पैसे कट कर लेता है। इस चालीस हज़ार में से मान लीजिए उसने एक हज़ार रुपया लेस कर दिया और थर्टी नाइन थाउजेंड रुपीज़ उसने दे दिए। अब बिल बैंक क्या करेगा, अब ये पैसा जो देगा, ये पैसा पर्सन बैंक को डायरेक्ट दे देगा चालीस हजार रुपये। अब यहां पर सिचुएशन क्या हुई, इस पर्सन ने मना कर दिया, इस पर्सन ने मना कर दिया तो इसको कहते हैं बिल डिसऑनर हो जाना। बिल डिसऑनर हो गया। बिल किसके पास है, बैंक के पास है। अब बैंक क्या करेगा, इसके ऊपर एक नोटी, नोटिंग चार्ज लगाएगा, नोटिंग चार्ज लगाएगा और ये पैसा इससे मांगेगा, क्योंकि इसको लेना था एक्चुअल में, पैसा इसकी वजह से गया है तो पैसा इससे मांगेगा। ये पर्सन क्या करेगा, ये पर्सन इससे लेगा और आगे बैंक को देगा। ठीक है, बात समझ रहे हो? यानी इस, ये इसको हम ए मान लेते हैं, ये बी मान लेते हैं और ये बैंक है। तो ए से डिसऑनर होने पर, ऐसा बिल डिसऑनर होने पर बी क्या करेगा, ए से लेगा, ए को डेबिट करेगा और बैंक को क्रेडिट करेगा, बैंक को उसने देना था। ठीक है, बट अब हमारे पास क्या हुआ, यहां पर रिवैल्यूएशन का कोई चक्कर ही नहीं है। हमने डेटर, ये हमारे लिए डेटर है, इससे हमने लेना है और इसको देना है। कितना पैसा, चालीस हजार। क्योंकि हमारी स्टेटमेंट में कोई नोटिंग चार्जेस नहीं बताता तो हम नोटिंग चार्जेस में ऐड नहीं करेंगे। बट यहां पर क्योंकि नोटिंग चार्ज मैंने बताया तो यहां पर एक्चुअल में कितने लेता है ये, चालीस, इकतालीस हजार लेता और इकतालीस हजार रुपये चाल आगे पे कर देता, क्योंकि बैंक ने एक चार्ज लगा देता। मान लो नोटिंग चार्ज यहाँ पर एक हजार है, एक हजार सिचुएशन में नोटिंग चार्ज का हो जाता। बट यहाँ पर अब हम कुछ भी नहीं कर रहे हैं तो इस वजह से यहाँ क्या होगा, ये पैसा डेटर से लेगा और आगे दे देगा। ठीक है, डेटर से ले रहा है तो डेटर से सन्ड्री डेटर को ये डेबिट करेगा और बैंक को ये क्रेडिट कर देगा। तो बीइंग हमारे पास बिल रिसीवेबल डिसऑनर्ड, बिल रिसीवेबल डिसऑनर्ड हो गया है। कितने का था बिल? चालीस हजार रुपये का था। अब देखिए, अब हम आगे करते हैं। Value machinery is to be decreased by one lakh twenty thousand. Book value हमारे पास कितनी है? टू लाख, टू लाख रुपीज है। बुक वैल्यू टू लाख थी, डिक्रीज्ड टू कहता है। डिक्रीज टू का मतलब पहले वैल्यू दो लाख रुपए थी, अब वैल्यू एक लाख बीस हजार रुपए है। डिक्रीज्ड टू यानी वैल्यू कितनी तक गिर गई है, वैल्यू जो है एक लाख बीस हजार तक गिर गई है। तो यानी एक्चुअल में वैल्यू डिक्रीज कितनी हुई है हमारे पास, एक्चुअल में वैल्यू डिक्रीज जो हुई है डिक्रीज्ड टू, हाँ जी डिक्रीज्ड टू, यहाँ पर एक्चुअल में वैल्यू कितनी डिक्रीज होगी, अस्सी हजार वैल्यू डिक्रीज होगी। तो हम यहाँ पर अस्सी हजार से जनरल एंट्री पास करेंगे तो जनरल एंट्री हमारी क्या हो जाती है, देखिए हम कर रहे हैं सेवेंथ, तो यहाँ पर सेवेंथ में हो जाएगा हमारे पास revaluation account debit to machinery, कितने से, अस्सी हजार रुपये से, ठीक है। Being machinery value of machinery, value of machinery is decreased, decreased हो गई। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन को, ये हो गया। Value machinery is to be decreased by कितने, यहां पर था पहले कितने से कितने तक गिर गई है, यहां कितने से गिर गई है, तो एक लाख बीस हजार से गिरी है, यानी अब ओरिजिनल वैल्यू कितनी रह गई, अस्सी हजार ही रह गई है, ठीक है। तो हम यहां पर क्या करेंगे, यहां पर हमारे पास एट्थ में हो जाएगा revaluation account debit to machine, कितने से, एक लाख बीस हजार रुपये से, ठीक है। तो कर देते हैं being machinery value of machinery value of decreased, ठीक है। यहाँ तक भी मेरे ख्याल से आपको अच्छे से समझ आया होगा। अब नाइन्थ देखते हैं, नाइन्थ में क्या कहता है, expenses on revaluation amount rupees eight thousand have been paid by partner X, ठीक है। अब ये partner एक्स ने दिए, ये खर्चा ऐसा है partner एक्स ने दिया है, इसको समझते हैं थोड़ा सा। होता क्या है, मान लीजिए एक पर्सन अगर कोई खर्चा पे करता है तो फर्म ने उस पर्सन को वो पैसे देने हैं। अब मान लीजिए ये थी फर्म और ये था एक्स, इस एक्स का एक अकाउंट है, इसी को हमने एक्स कैपिटल अकाउंट कर दिया। हमने रिवैल्यूएशन करवाया और रिवैल्यूएशन के कुछ एक्सपेंसेस हुए। इस एक्स ने अपनी in pocket, from pocket, वो पे कर दिए। इस ये फर्म किसको देगी, एक्स को देगी, वो देने के बजाय क्या कर देती है, इसके कैपिटल में ऐड कर देती है कि हमने दस हज़ार रुपये यहाँ पर इस क्वेश्चन के अंदर था आठ हज़ार रुपये, आठ हज़ार रुपये हमने एक्स को देने तो एक्स की कैपिटल में हमने ऐड कर दिया और इससे इसकी कैपिटल इंक्रीज हो गई। अगर इंक्रीज होगी तो कैपिटल को क्या कर देंगे, क्रेडिट कर देंगे। रिवैल्यूएशन एक खर्चा था, रिवैल्यूएशन का खर्चा था, रिवैल्यूएशन भी एक खर्चा है, तो रिवैल्यूएशन को हम क्या कर देते हैं, डेबिट कर देते हैं। Revaluation account debit to X capital, तो एक्स की कैपिटल को हमने क्रेडिट कर दिया एट थाउजेंड रुपीज़ से। इस तरह से बीइंग ये कुछ unexpected C revaluation of asset and liability की जनरल एंट्रीज थी, ये हमने कर लिए। Being expenses on revaluation paid by X, ठीक है, एक्स से हमने पेड किए थे वो चार्ज कर लिए हैं। ये हमारा वीडियो का सेकंड क्वेश्चन है। इस तरह के क्वेश्चन को करने से पहले मैं आपको एक राय दूंगा कि आप हमारी प्रीवियस वीडियो को जो हिडन गुडविल से रिलेटेड है उसको एक बार ज़रूर देख लें। और मैं हमेशा प्रेफर करता हूँ हिडन गुडविल हो या हिडन कैपिटल हो, उसको हमेशा सबसे लास्ट में किया जाए क्वेश्चन से, क्वेश्चन के, जिससे आप क्वेश्चन को ज़्यादा आसानी से, ज़्यादा जल्दी से और अच्छे से समझ पाएँ। तो देखिए क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन को समझ लेते हैं। क्वेश्चन है Deepika and Rajshree are partner in a firm sharing profit and losses in the ratio of three ratio two. Deepika और राजश्री दो partner हैं, वो थ्री रेशो टू में प्रॉफिट शेयरिंग कर रहे हैं। थ्री रेशो टू का मतलब है यहाँ पर ओल्ड रेशो दिया गया है जो कि थ्री बाय फाइव और टू बाय फाइव है। आगे कहता है on thirty first March two thousand seventeen their balance sheet was as under. Balance sheet में क्या है, सेंडरी क्रेडिटर्स हैं, पब्लिक डिपॉजिट्स हैं, बैंक ड्राफ्ट हैं और हमारे पास आउटस्टैंडिंग लाइबिलिटीज़ हैं, कैपिटल दिया गया है, cash in hand, cash at bank, stock जो यहाँ पर दे रखा है, प्रीपेड इंश्योरेंस, ठीक है, एसेट है, सन्ड्री डेटर्स, डेटर्स में हमारे पास ये डाउटफुल डेट्स है, हो सकता है इसका कुछ यूज़ हो। आगे कहता है plant and machinery, land and building and furniture, ठीक है। On that, on the above date partner decided to admit Anshu as a, as a partner of the following term, ठीक है। The new profit sharing ratio of Deepika, Rajshree and Anshul will be five, three and two. तो यहाँ पर न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो हमें क्वेश्चन में दे दिया गया है। अगर न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो दे दिया गया है तो हमेशा याद रखिएगा जब न्यू रेशियो और ओल्ड रेशियो दोनों ही दिए गए हों तो हमेशा आप सेक्रीफाइस रेशियो और गेनिंग रेशियो कैसे करेंगे, कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। बट आगे क्वेश्चन थोड़ा और पढ़ लेते हैं, हो सकता है इसमें भी थोड़ा ट्रिक एंड ट्रिक हो। Anshul shall, Anshul shall bring thirty two thousand as his capital. Anshul जो है थर्टी टू थाउजेंड कैपिटल के रूप में लाएगा, ठीक है। Anshul is unable to bring any cash in share of goodwill.
गुडविल लेकर नहीं आता, ठीक है। अगर क्वेश्चन में हमें टोटल गुडविल दी गई हो तो हम आसानी से गुडविल उसका शेयर निकाल लेते, बट क्वेश्चन में कहीं पर भी हमें टोटल गुडविल बताता नहीं है कि टोटल गुडविल कितनी है। तो ऐसे में हम क्या करेंगे, उसके प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो के अकॉर्डिंग जो टू बाय टेन के लिए आया ये, इसका न्यू रेशियो क्या है यहाँ पर टू बाय टेन, जो नया partner आया है उसके लिए आया है, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग और टोटल कैपिटल के अकॉर्डिंग, और टोटल कैपिटल कैसी रहेगी, adjusted capital after all adjustment, सब कुछ करने के बाद, ठीक है। क्वेश्चन जैसे जैसे आगे करेंगे आपको और ज़्यादा क्लियर होता जाएगा। Anshul is enable to bring, ठीक है जी, जो कहता है partners thereof decided to calculate goodwill on the basis of Anshul share in a profit of the capital contribute by, ठीक है जी, ये क्वेश्चन में कह दिया गया, अगर ना भी कहता तो भी हम इसी प्रकार से कैलकुलेट करते। Plant and machinery would be increased, stock would be increased कहता है, provision for doubtful debts to be maintain at four thousand rupees. अब यहाँ पर इस ये जो एक नई सी चीज़ आई है हमारे पास, जो प्रोविज़न है वो आठ हज़ार मेंटेन की जाएगी, चार हज़ार मेंटेन की जाएगी, सॉरी। आप पहले से कितनी है प्रोविज़न, आठ सौ है, अब कितनी मेंटेन की जाएगी, चार हज़ार मेंटेन की जाएगी, आठ सौ पहले से, तो कितने से बत्तीस सौ रुपये से हमारी प्रोविज़न इंक्रीज हो गई है, थर्टी टू हंड्रेड से प्रोविज़न इंक्रीज हो गई है, ठीक है। आगे क्वेश्चन में देखते हैं आगे क्या दिया गया है। आगे कहता है value of land and building has appreciated by twenty percent, ठीक है, furniture has depreciated by ten percent, there is a additional liability of eight thousand being out outstanding salary payable to employee to the firm. The liability is not included in the outstanding liability stand in the above balance sheet. ठीक है जी, ये हमारी कैसी लायबिलिटी हो जाएगी, अनरिकॉर्डेड लायबिलिटी हो जाएगी, ठीक है। ये तो ये छोटी छोटी बातें थी जो हमने अभी तक की हैं। अब एक जो नया partner आता है वो थर्टी टू थाउजेंड कैपिटल लेकर आता है, कितने हिस्से के लिए, टू बाय टेन शेयर के लिए लेकर आता है। तो टोटल कैपिटल कितनी होनी चाहिए, तो मैं थोड़ा सा कैलकुलेट कर लेता हूं। Total capital, capital as per new partners profit sharing ratio, तो profit sharing ratio two by ten है नए partner का, और कैपिटल कितनी ले, कैपिटल लेकर आता है वो ट्वेंटी थर्टी टू थाउजेंड। तो टोटल कैपिटल कितनी हो जाएगी, total capital thirty two thousand multiply by ten by two, तो वन लाख सिक्सटी थाउजेंड जो है टोटल कैपिटल हो जाती है उस नए partner के बेस पर। अब इसको हम कंपैरिजन करेंगे, इसको हम कंपैरिजन करेंगे किसके साथ, एडजस्टेड कैपिटल के साथ। और एडजस्टेड कैपिटल निकालने के लिए पहले हम पूरे क्वेश्चन को कर लेते हैं, ठीक है। और पूरे क्वेश्चन करने के लिए हम सबसे पहले बना लेते हैं revaluation account.
इस revaluation account में हम हमारी एसेट्स और लायबिलिटी की रिवैल्यूएट कर लेंगे। तो क्वेश्चन में क्या कहा गया, plant and machinery would be increased twelve thousand से। अब यहाँ पर याद रहेगा रिवैल्यूएशन हमारा नॉमिनल नेचर का अकाउंट होता है। Debit all expenses and losses, expenses and losses को इधर डालेंगे, credit all income and gain को इधर डालेंगे। अगर हमारी एसेट की वैल्यू, प्लांट जो था इंक्रीज हुआ है, ठीक है, इंक्रीज हुआ तो आप इधर डाल दें, बाय कर देते हैं क्या, बाय प्लांट एंड मशीनरी कितने से, ट्वेल्व थाउजेंड से। आगे स्टॉक is increased, stock की वैल्यू भी इंक्रीज हुई है, टू है इंक्रीज टू, टू का मतलब पहले स्टॉक कितना था, बत्तीस हजार था, अब कितना है, चालीस हजार। कितनी वैल्यू इंक्रीज हुई, आठ हजार इंक्रीज हुई, तो बाय कर देंगे आप यहाँ पर स्टॉक कितना, आठ हजार से, ठीक है। अब हमें कहता है provision of doubtful debt to be maintain four thousand, liability बढ़ गई है, प्रोविजन बढ़ गई है, हमारे लॉस होने के चांसेस हैं, बत्तीस सौ रुपये ज़्यादा बढ़ गए, तो हम कर देंगे to provision for doubtful debts. यहाँ पर भी मेरे ख्याल से कोई प्रॉब्लम नहीं रही होगी। आगे कहता है land, value of land and building has appreciated, land and building की वैल्यू अप्रिशिएट हुई है कितने परसेंट से, ट्वेंटी परसेंट से, तो हम कर देते हैं by land and building twenty percent. पहले वैल्यू कितनी है हमारी लैंड एंड बिल्डिंग की वैल्यू पचास हज़ार है, इसका ट्वेंटी परसेंट कितना हो जाता है, दस हज़ार रुपये हो जाता है, तो दस हज़ार यहाँ हम कर देंगे। आगे देखिए, आगे क्वेश्चन में क्या कहता है, यहाँ पर भी हो गया फर्नीचर इज डेप्रिशिएटेड, ठीक है टेन परसेंट। फर्नीचर कितना था हमारे पास, फर्नीचर था दस हज़ार, दस हज़ार का दस परसेंट एक हज़ार रुपये हो जाता है, तो हम कर देते हैं यहाँ पर फर्नीचर वैल्यू डिक्रीज हुई है तो एक हज़ार वैल्यू डिक्रीज होगी लास्ट में। अब ये हमारा ये सारा हो गया है। लास्ट कहते हैं एडिशनल लायबिलिटी थी एट थाउजेंड की, जो कि आउटस्टैंडिंग सैलरी थी, तो आउटस्टैंडिंग सैलरी भी हम कर देते हैं यहाँ पर टू आउटस्टैंडिंग सैलरी। ये किस नेचर का है, ये अनरिकॉर्डेड लायबिलिटी है, जो कि वैल्यू कितनी है, आठ हज़ार रुपये है। अब यहाँ पर इस साइड का टोटल करें तो ये थर्टी थाउजेंड बनता है, इस साइड का टोटल करें तो थर्टी थाउजेंड से कम है, तो हम यहाँ पर बैलेंसिंग फिगर निकाल लेते हैं। बारह हज़ार दो सौ रुपये लेस करें, तीस में से सत्रह हज़ार आठ सौ रुपये हमारे पास बैलेंस बच जाता है, तो ये हमारे पास प्रॉफिट हो जाएगा। ये हमारे पास प्रॉफिट है और उस प्रॉफिट को हम ट्रांसफ़र कर देते हैं किसमें, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। किसके कैपिटल अकाउंट में, दीपिका दीपिकाज कैपिटल और राजश्री कैपिटल किस रेशो में, देयर ओल्ड रेशो। क्वेश्चन में ओल्ड रेशो दिया गया है, हाँ जी दिया गया है, जो कि है three by five and two by five. तो थ्री बाई फाइव और टू बाई फाइव किसका, सत्रह हज़ार आठ सौ का, तो ये दस हज़ार छः सौ अस्सी रुपये और ये सात हज़ार एक सौ बीस रुपये हो जाता है। ठीक है, इस तरह से हमने ये सारी एडजस्टमेंट्स कर ली हैं। अब हम क्या करें, जो अंशुल कैपिटल लेकर आया है इन बाकी की चीज़ों के लिए और हिडन गुडविल के लिए हम एक क्या निकाल लें, पार्टनर्स का कैपिटल अकाउंट बना लेते हैं। partner का कैपिटल अकाउंट बनाने के लिए हमें कैपिटल चाहिए forty eight thousand, forty thousand और नया partner लेकर आता है थर्टी टू थाउजेंड। तो हम यहाँ पर ले लेते हैं बाय बाय बैलेंस, बैलेंस हो गया हमारे पास ब्रो डाउन फोर्टी एट थाउजेंड और फोर्टी थाउजेंड और थर्ड जो नया partner आया है वो बैंक से पैसा लेकर आया है, कितना लेकर आया थर्टी टू थाउजेंड। जो partner को हमने देना है, जैसे हमारे पास दे देते हैं बाय रिवैल्यूएशन, ठीक है, रिवैल्यूएशन का प्रॉफिट दस हज़ार छः सौ अस्सी रुपये और सात हज़ार एक सौ बीस, नया partner का कुछ नहीं था। इसी के इसके अलावा और कुछ भी नहीं है, हमने partner को कुछ भी नहीं देना, ठीक है। तो हम एक बैलेंसिंग फिगर निकाल लेते हैं यहाँ पर, तो बैलेंसिंग फिगर इसका टोटल कर लेते हैं कितना हो देख लेते हैं, हो जाता है हमारे पास fifty eight thousand six hundred eighty, यहाँ पर हो जाता है seven forty seven thousand one hundred twenty और यहाँ थर्टी टू थाउजेंड। तो ये हमारी एडजस्टेड कैपिटल हो जाएगी, ये बैलेंसिंग फिगर है। तो हम fifty eight thousand six hundred eighty, forty seven thousand one hundred twenty और थर्टी टू थाउजेंड, ये बैलेंसिंग फिगर निकाल लेते हैं। ये कर देते हैं to balance carry down before new, या फिर आप कह दीजिए इसको adjusted, adjusted capital before premium of goodwill, ठीक है। तो ये fifty eight thousand six hundred eighty, forty seven thousand one hundred twenty और थर्टी टू थाउजेंड हो जाती है। इसको आप ब्रोड डाउन कर दीजिए by balance brought down fifty eight thousand six hundred eighty, forty seven thousand one hundred twenty और थर्टी टू थाउजेंड। अब इनका तीनों का टोटल कर लीजिए। अब जो नया, अब हमने ये एडजस्टेड कैपिटल निकाल लिया, ठीक है, यहाँ पर हम कर लेते ही थे, ये हमारे पास क्या हो जाएगी एडजस्टेड कैपिटल। इसी के साथ हमने करना था ए बी सी, यानी हमारे पास दीपिका, राजश्री और अंशल जो है उसका जो टोटल कैपिटल fifty eight thousand six hundred eighty था, forty seven thousand one hundred twenty और थर्टी टू थाउजेंड है। इसका टोटल करें तो one lakh thirty seven thousand eight hundred हो जाता है। हमने कैपिटल ये कैलकुलेट की थी, यहाँ कैपिटल ये है, दोनों में डिफरेंस कितना है पता कर लेते हैं।
डिफरेंस जो है वो 22,200 हो जाता है। ये क्या है, टोटल गुडविल आ जाएगी। इसी को हमने क्या कहा था, हिडन गुडविल कहा था। अब ये टोटल गुडविल है तो इसमें हमारे पास जो अंशुल शेयर क्या हो जाएगा, तो इसके लिए अंशुल शेयर, अंशुल जो है टू बाई टेन के लिए है तो बाईस हज़ार दो सौ रुपये का आप दो बटा दस कर लेंगे तो ये आपके पास चार हज़ार चार सौ चालीस रुपये आ जाता है। क्योंकि हमें यहाँ पर ओल्ड रेशो और न्यू रेशो दोनों दिए गए थे तो आप क्या करेंगे, यहाँ पर कैलकुलेट करेंगे सेक्रीफाइस और गेनिंग रेशो। तो मैं यहाँ कर लेता हूँ थोड़ा ऊपर, सेक्रीफाइस और गेनिंग रेशो के लिए ए और बी यानी अंशुल और भाग्यश्री का ओल्ड रेशो हमें क्वेश्चन में थ्री बाई फाइव और टू बाई फाइव और न्यू रेशो लेस कर लेते हैं जो फाइव बाई टेन और three by ten, five by ten और थ्री बाई टेन। एलसीएम करें तो टेन आता है, six minus five one by ten, ये क्या आ जाएगा एज सेक्रीफाइस। ठीक है, यहाँ पर भी टेन कर लेते हैं, four minus three one by ten, तो ये क्या आ जाएगा बीज सेक्रीफाइस। दोनों एक जैसा कर रहे हैं तो वन इज टू वन बराबर सेक्रीफाइस कर रहे हैं, तो इस चार हज़ार चार सौ चालीस रुपये को आप बराबर बराबर दोनों में ही क्या कर दें, ट्रांसफ़र कर दें, तो बाय यहाँ पर हो जाएगा क्या, अंशुल्स करंट अकाउंट दो हज़ार दो सौ बीस, दो हज़ार दो सौ बीस और कुछ नहीं। अब हमारे पास जो बैलेंसिंग फिगर आएगा टोटल सिक्सटी थाउजेंड नाइन हंड्रेड और forty nine thousand three hundred forty और थर्टी टू थाउजेंड। हमने बहुत ज़्यादा वर्किंग नोट नहीं बनाया, आप देख रहे हैं, अगर आपको बुक अगर आपके पास है तो आप देखेंगे बुक में बहुत ज़्यादा बड़ा वर्किंग नोट बनाया गया है। हमने बहुत बड़ा वर्किंग नोट बिना बनाए इस क्वेश्चन को कर लिया। तो टू बैलेंस कैरी डाउन हम कर लेते हैं, ये जाए, हो जाएगा इतना ही sixty thousand nine hundred, forty nine thousand three hundred forty और थर्टी टू थाउजेंड। इस तरह से हम हिडन गुडविल के क्वेश्चन को करेंगे। आई होप ये आपको समझ आया होगा। अब हमारे पास क्वेश्चन में लास्ट में देखो क्या कहता था, क्वेश्चन में कहता है बैलेंस शीट और बनाओ। ठीक है, बैलेंस शीट बना लेते हैं, रिवाइज्ड बैलेंस शीट बनेगी। रिवाइज्ड बैलेंस शीट के लिए हमारे पास कोई ज़्यादा चेंजेस नहीं हुए हैं, जिन चीज़ों में चेंजेस नहीं हुए हैं उनको हम चेंज नहीं करेंगे। और चेंज हुआ क्या है, में हमारी कैपिटल चेंज हुई है, ठीक है, ये प्रोविज़न चेंज हुई है, ठीक है, और ये प्लांट मशीनरी फर्नीचर और स्टॉक, ये सभी चीज़ें चेंज हुई हैं। जैसे जैसे बोला गया था, यानी रिवैल्यूएशन, जिस तरह से रिवैल्यूएशन को देखो, रिवैल्यूएशन के अकॉर्डिंग चेंज करते जाओ। ठीक है, अब यहाँ पर बैलेंस शीट में सबसे पहले कैश में तो कोई चेंज हुआ ही नहीं, वो तो एज इट इज़ ही रहेगा। और बैंक में अगर हम देखें तो बैंक में चेंज हुआ है, हाँ जी हुआ है। बैंक में चेंज कैसे हुआ है, पहले क्वेश्चन में देखोगे आपके पास अट्ठाईस सौ रुपये थे, जब एक नया partner आया थर्टी टू थाउजेंड लेकर आया है, ठीक है, तो इस तरह से इस बात का याद रखना। और जब अब यहाँ पर एक और नया ट्विस्ट जो है, ये इंपॉर्टेंट बात हो जाती है, वेरी इंपॉर्टेंट बात। क्वेश्चन में बैंक ओवरड्राफ्ट और दिया गया है, क्वेश्चन में बैंक ओवरड्राफ्ट दिया गया है, बैंक बैलेंस भी दिया गया है, बट ध्यान रखने वाली बात है बैंक ओवरड्राफ्ट ज़्यादा है और बैंक बैलेंस कम है। Bank overdraft, bank overdraft is more than bank balance. ऐसे में हमारा बैंक बैलेंस तो रहेगा, बट जैसे ही जब भी हमारे पास बैंक में ओवरड्राफ्ट से वैल्यू ज़्यादा होगी तो हम बैंक ओवरड्राफ्ट को कट कर लेंगे। मान लीजिए वैल्यू सात हज़ार हो जाती है, बैंक बैलेंस हमारा सात हज़ार हो जाता है, तो सबसे पहले बैंक ओवरड्राफ्ट कट जाएगा और वैल्यू कितनी रह जाएगी, एक हज़ार रह जाएगी। इसी तरह जैसे ही हमारे पास एक नया partner आया और नया partner थर्टी टू थाउजेंड लेकर आया, तो हमारे पास यहाँ अट्ठाईस सौ रुपये थे, अट्ठाईस सौ में थर्टी टू थाउजेंड और लेकर आया वो, तो हमारे पास कितना हो जाता है, थर्टी फोर थाउजेंड एट हंड्रेड हो जाता है। अब हमारे पास बैंक में जो पैसा है वो बैंक ओवरड्राफ्ट से ज़्यादा हो चुका है, तो अब हम क्या करेंगे, छः हज़ार इसमें से कट कर लेंगे, तो अट्ठाईस हज़ार आठ सौ रुपये हमारे पास बैंक बैलेंस बचेगा। I hope ये भी आपको अच्छे से समझ आया होगा। तो हम यहाँ पर क्या कर लें, बैंक बैलेंस जो है हमारा अट्ठाईस हज़ार आठ सौ रुपये बचेगा। ठीक है, अब स्टॉक की जो वैल्यू थी, आप देख रहे थे स्टॉक आठ हज़ार से वैल्यू बढ़ गई है। पहले स्टॉक कितना था, पहले स्टॉक था बत्तीस हज़ार, अब कितना हो चुका है चालीस हज़ार, तो स्टॉक को हम कर लेते हैं चालीस हज़ार रुपये का। इसी तरह जो क्वेश्चन में प्रीपेड इंश्योरेंस था, क्वेश्चन में मैंने पढ़ लिया था प्रीपेड इंश्योरेंस कितना है, वो तो एज it is ही था एक हज़ार रुपये। और जो सन्ड्री डेटर्स था, सन्ड्री डेटर्स तो अट्ठाईस हज़ार आठ सौ ही था, बट इसकी जो प्रोविज़न थी आ, हमने चार हज़ार रुपये से चार हज़ार तक कर दी थी, तो अब चौबीस हज़ार आठ सौ हमारे पास बच जाता है सन्ड्री डेटर्स। ठीक है, इसके बारे में आपको याद होगा, ये वाली प्रोविज़न थी और पहले से प्रोविज़न बनी हुई थी आठ सौ रुपये की। प्लांट एंड मशीनरी पहले अड़तालीस हज़ार था, प्लांट एंड मशीनरी की वैल्यू क्या हुई थी, बढ़ गई थी बारह हज़ार, अट्ठाईस था पहले, अट्ठाईस था, अब बारह हज़ार से बढ़ गई है, तो कितना हो जाएगा अब प्लांट एंड मशीनरी की वैल्यू इंक्रीज्ड बाय प्लांट 48 था, सॉरी फोर्टी अड़तालीस था, अब साठ हो जाएगा। ठीक है, और इसकी स्टॉक की जो वैल्यू इंक्रीज टू हो गई थी चालीस हज़ार, तो अब पहले क्या था हमारे पास इंक्रीज्ड टू, ठीक है, स्टॉक की वैल्यू इंक्रीज हो गई थी, ये हमने कर लिया, स्टॉक की वैल्यू बढ़ गई थी, ठीक है, हमने कर लिया है। और प्लांट एंड मशीनरी की वैल्यू हो गई है बढ़ के हमने साठ कर देंगे, ठीक है। और हमारे पास फर्नीचर की वैल्यू डिक्रीज हो गई थी टेन परसेंट, ठीक है, बिल्डिंग की वैल्यू इंक्रीज हो गई थी ट्वेंटी परसेंट, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें करने के बाद हम कर लेते हैं क्या क्या हो जाएगा देखो, ये था हमारे पास प्लांट एंड मशीनरी जिसकी वैल्यू अब साठ हज़ार थी। उसके बाद क्वेश्चन में लैंड एंड बिल्डिंग जिसकी वैल्यू अब साठ हज़ार हो जाती है। फर्नीचर, फर्नीचर की वैल्यू अब नौ हज़ार हो जाती है। ठीक है, पहले वैल्यू कितनी थी हमारे पास, दस हज़ार थी, टेन परसेंट डेप्रिसिएशन लगाया था हमने। और यहाँ पर करते Anshu's capital current account, sorry Anshu ने हमें करंट हज़ार करंट अकाउंट से चार हज़ार चार सौ चालीस रुपये देने हैं, ये भी हमारी एसेट बन जाएगी, एसेट की तरफ लिख लेंगे। सन्ड्री क्रेडिटर्स में, सन्ड्री क्रेडिटर्स में क्या सन्ड्री क्रेडिटर्स में कुछ चेंज आया था? क्वेश्चन में देखिए, सन्ड्री क्रेडिटर्स में पहले सन्ड्री क्रेडिटर सोलह हज़ार थे, अब भी सोलह हज़ार है। डिपॉजिट सेम टू सेम, दोनों में कोई चेंज नहीं है। बैंक ओवरड्राफ्ट खत्म हो चुका है, ठीक है। आउटस्टैंडिंग लायबिलिटी दो हज़ार थी और एक आउटस्टैंडिंग लायबिलिटी आठ हज़ार और बढ़ गई थी, दोनों को लिख लेंगे, ठीक है। तो आउटस्टैंडिंग पहले दस, दो और आठ कितना हो जाता है, दस हज़ार हो जाता है। तो कुछ लायबिलिटी जैसे सोलह हज़ार सन्ड्री क्रेडिटर में कोई चेंज नहीं आया था, और पब्लिक डिपॉजिट में कोई चेंज नहीं आया था, और उसके अलावा आउटस्टैंडिंग लायबिलिटी जो है अब दो हैं, पहले दो हज़ार पहले थी और आठ हज़ार अब हैं, तो टोटल दस हज़ार हो जाती है। और बाकी कुछ नहीं है, कैपिटल अकाउंट हो जाएगा जिसमें दीपिका, राजश्री और अंशु है, तीनों का हम देख लेते हैं। इसकी तो बत्तीस हज़ार ही है और इनकी sixty thousand nine hundred, sixty thousand nine hundred और इसकी रहती है forty nine thousand three hundred forty, forty nine thousand three hundred forty. तो टोटल करें तो one lakh forty two thousand two hundred forty. अब टोटल दोनों साइड का कर लेते हैं, two lakh twenty nine thousand two hundred forty, two lakh twenty nine thousand two hundred forty, दोनों साइड का टोटल किया हमने, हमारा क्वेश्चन फिनिश हो चुका है। इससे ज़्यादा बड़े क्वेश्चन नॉर्मली नहीं आते हैं। दो टॉपिक हमारे रहते हैं, हिडन कैपिटल और hidden goodwill, sorry hidden capital और हमारे पास एडजस्टमेंट इन कैपिटल। वो टॉपिक करने के बाद इस चैप्टर में हमारा कुछ भी टॉपिक नहीं रह जाएगा। किसी नेक्स्ट वीडियो में, और जब तक के लिए थैंक यू।